युवा जानवरों को उनके छोटे आकार, अनुखो वहींता और कमजोर सुरक्षा के कारण शिकार के अधिक जोखिम का सामना करना पड़ता है परशु सामराज जिमिन जीबन की जटल टेपेस्टी की सराहना करने के लिए इन मुटभेडों के पीछे की गतिश लिता को समझना महत्कून है जहां युवा जानवरों को शिकार होने की कठोर बास्तविक दाउं का सामना करना पड़ता है प्राकृतिक दुनिया के भीतर जटल संबंधों की सराहना करने के लिए शिकारियों की रणनीतियों अनुकूलन और जीबन और मृत्यू के नाजुक संतुलन को समझना आवश्यक है वन्य जीबन का फिलमांकन करते समय एक परिवार को एक ऐसा द्रिश मिला जिसे विशायदी कभी भूल पाएंगे प्रारंब में यह एक विशिष्ट अफ्रकी सफारी की तरह लग रहा था इंपाला, स्परफावल और यहां तक की एक बहुतोग परिवार भी शान्ती से चर रहा था सुअर के बच्ची पेडों के बीच अठ खेलियां कर रहे थे मासू मनवेशन में सड़क पार कर रहे थे इस परिवार को कम ही पता था वे एक शिकारी की घातक सटीकता को देखने वाले है उनसे अन्भी के एक देजाखों बाला मार्शली गल उपर छिपा हुआ था अचानक छपटा मार कर चील की छाया उनसू अरके बच्चों पर पड़ी जिन पर कोई संदेह नहीं कर रहा था ये परिवार का बेटा था जिसने सबसे पहले राज से शिकारी को देखा था और क्यामरे के लेंज के माध्यम से चंद्चल पिगलेट को फोकस में रखने में काम्याब रहा जैसे ही चील ने अपना शिकार पकरा परिवार के होठों से चीख निकल गई उनके सामने मन मोहग तरिशी सामने आया एक शिकारी और उसका अवद बास्तिविक समय में जीवन और मृत्यू का नृत्य है उन्होंने देखा कि बाजबास के एक पेड़ से उतर रहा है उसके शक्ति शाली पंजोंने जूलते सुअर के बच्चे को पकर रखा है अभ्यास में आसानी के साथ बास अपने पुरसकार को एक एकांच जाड़ी में ले गया और दर्शकों को चकित कर दिया जीवन में एक बार हुई इस मुलाकात में परिवार पर अमिट शाप छोड़ी उन्होंने मार्शल इगल की शक्ति और अनुगरह को कैप्चर करते हुई घटना का दस्ता वजिकरंड किया हाला कि इंगरेशी कुछ लोगों के लिए परेशान करने वाला हो सकता है लेकिन ये प्राकृतिक दुनिया के नाजुक संतुलन की सपश्ट यार दिलाता है हाला कि ये ध्यान रखना महतकून है कि इस वीडियो में इगल द्वारा पहेरियों और हंसों का शिकार करने के उलेके लिए सत्यापन की आवशक्ता है ऐसी घटनाई अत्यंत दुरलब होती है और अक्सर आकजमिक परिस्थितियों पर निर्भर होती है वने जीवों का सम्मान करना और गलत सूचना से बजना महतकून है जो इन शान्दार प्राणियों को नकारात्मक रूप में चित्रित कर सकती है आये बाज की शिकार कौशल के लुभाविने प्रदशन की सराहिना करें और जंगल में ऐसी दुरलब घटना को देखने का सौभागिस विकार करें मैदानों में एक रूमान चक होज़ शुरू होती है जब एक चिकने चीते की नजर एक युवा वाइल्डा बीस्ट बचरे पर पड़ती है सफारी आत्रियों के लिए इस दृशी को देखना उनके पंजानियाए साहसी कारे का एक रूमान चक आकरशन है जबकि अन्य अफ्रकी देशों में चीता सफारी का आनंद लिया जा सकता है पंजानिया के विशाल घास के मैदानी इन शानदार शिकारियों को काम करते हुए रेखने के कुछ बेहतरीन अफसर प्रदान करते हैं जुन्ट से भटकने के खत्रों को नजरंदाज करते हुए बच्छडा जंगल के सीमा में चला जाता है और अन्जाने में चीते की नजर उसकी ओर आकरशित हो जाती है हलाकि घनी जाडियों के बीच से पीछा करना चुनोती पून है लेकिन पीछा करने का तनावस पश्ट रहता है जैसे ही चीता करीब आता है कोई भी उसके द्रसंकल को लगभग महसूस कर सकता है जबकि बच्छडी की उनमत चला के जीवित रहने के लिए उसकी हाताश लड़ाई की जलाग पेश करती है बच्छडी के साहसिक प्रयासों के बावजूद चीता की बेहतर्गती और चपरता निरनायक साबित होती है इसकी पकड़े जाने का अक्षन हलाकि प्रकृटी की एक कठोर बास्तविक सा है शिकार के लिए चीते की उलेखनी अनुकूलन को दर्शाता है अपने शिकार को सुरक्षित रखने के साथ शिकारी संभावित खत्रों के प्रती सतर्क रहते हुए पेड़ों के नीची आराम करता है इस क्लिप में एक युवाचीता परिवार को अपने शिकार कौशल को निखारते हुए दिखाया गया है दो शावर एक वाइल्ट अबीस्ट बच़डे को नीची गिराने के लिए मिलकर काम करते हैं पीछा करने और उसे गिराने का जटिल रिक्य सीखते हैं जहां की अनुभव हींता लंबे संभर्ष की ओर ले जाती है वहीं मा का मार्ग दर्शन अन्तह सफरता सुनिश्ची करता है कोई भी हमारी आँखों के सामने प्रकट होने वाली प्राकृतिक व्यवस्था को देख कर आश्चर चकित नहीं हो सकता है जहां जीवित रहना शिकार और शिकारी दोनों पर निर्भर करता है जो अपनी प्रवरिती को निखारते है इस ख्लिप में एक अकेला चीता आराज़र वाइल्ड अबीस्ट की भगदर से बच जाता है और एक कमजोर बच्छडे को जुन से अलग कर देता है वाइल्ड अबीस्ट का उन्मक्र विक्राव अवसर की एक फिल्गी बनाता है चीताई से घातक सटीकता के साथ पकड़ लेता है हाला कि ये ग्रिश्य भावनात्मक प्रतिक्रियाएं उत्पन कर सकता है लेकिन इसे सेरे नगेटी के नाजुक पारिस्थितिकी तंत्र में एक महत्पून अध्याय के रूप में पहचाना महत्पून जमीन पर सबसे तेज चानवर चीता शिकार में माहिर होते हैं उनकी चिकन शरीर और अविश्वस निये गती खुले मैदानों में शिकार का पीछा करने के लिए पूरी तरह से आनुपूलित हैं हाला कि शिकार की सफर ताकी हमेशा गारंटी नहीं होती है और प्रतेक भोजन अपनी चुनोतियों के साथ आता है इस युवाची टे के लिए सुर के बच्चे को पकड़ना एक तेज और सफर्द शिकार था हाला कि ऐसा शिकार केवल अस्थाई जीविका प्रदान करता है वाइल डबीस या इंपाला जैसे बड़े जानवर उन्हें अधिक परियाप्त भोजन प्रदान करते हैं सड़क के बीच में भी इंपाला को गिराना एक युवाची टे के लिए संखर्ष पूर्ण हो सकता है उनके पास हद्या को कुशलता पूर्वत पूरा करने के लिए अनुखवती कमी हो सकती है उन्हें संखर्ष रच्षिकार को तब तक पकड़ कर रखना हो का जब तक कि वे इहार न मान ले एक टोपी माने अपने बच़डे से शिकारियों का ध्यान भटकाने के लिए को जोखिम में डालते हुए देखना इस बात को उजागर करता है कि जानवर अपने बच्चों की रख्षा के लिए किस हद तक जाते हैं ऐसी मुढ़ घेडों को देखते समय प्राकृतिक दुनिया में नहितल चीलेपन और उग्रप्रेम की सराहना करना महत्पून है मसाई मारा में एक चीता नीचे जुक कर एक युवा हिरन को देख रहा था खत्रे को भापते हुई गजल ने तेजी से चलांग लगाई लेकिन उसकी गदिस सबसे तेज भूमी स्तन पाई से आगे नहीं बढ़ सकी नमबर दो सियार हंटिंग बेबी जैन निमल इस क्लिप में भूक से प्रेरित होकर एक सियार सील कॉलोनी के किनारे पर भूम रहा है उसकी नजर कमजोर बच्चों पर टिकी हुई है एक बत्तसमत पिल्दा सियार के तेढ़ हमले के आगे चुक कर उसकी चालाकी का शिकार हो जाता है मा सिल के चीखें हवा को चीरती हैं लेकिन कॉलोनी के बाकि सिल अजीब तरह से निश्क्रिय रहते हैं ये असमाने विवहार सवाल उठाता है वैसक सिले अपनी सुरक्षा के लिए हस्तक शेप क्यों नहीं करती है इस क्लिप में दो सियार एक युवा चिकारे को खा रहे है जबकि उसकी मा बीच बचाव करने की कोशिश कर रही है उसके ग्रिर प्रयासों के बावजूद गजेल की किस्मेत पक्की लग रही है ये ग्रिश देखने में निर्विवाद रूप से चुनोती पून होने के बावजूद प्राकृतिक दुनिया की कठोर बास्तविक जहां अस्तिफ अक्सर शिकारी शिकार की गती शिल्ता पर निर्भर करता है इस ख्लिप में केनिया के मासाई मारा नाशनल रिजर्व में धुन्ध भरी सुबह की गेम ज्राइब पर परहटकों ने एक दिल दहला देने वाला दृशित देखा एक नजात पाइल अबीस कमज और लड़ खड़ाता हुआ उठने के लिए संखर्ष कर रहा था पास में उसकी माउथ सुपता से चर रही थी उसकी सुरफशात मक प्रवरित्ती जंगल की कठोर बास्तविकताओं से योड़ी कर रही थी सियारों के चिपे हुए जुन को डराने के लिए पार्क्रेजरों क बहुत दुर प्रयासों के बावजूद प्रकृति का अपरिहारे पाठिक्रम सफारी समूह की देखने वाली आँखों के सामने प्रकट हो गया वह युवा जंगली जानवर जो भागने में बहुत कमजोर था अपने भागे के आगी भार गया इस घटना से परहटकों में श क्रिटिका अवलोकन करने का मतलब उसकी अन्फिल्टर्ड बास्तरिक्ता को स्विकार करना है भले ही वो हदर दनाक हो इस क्लिप में केनिया के मसाई मारा में दो सियार एक इंपाला को मारने में काम्याब रहे संखर्ष बिलकुल भी आसान नहीं था दस मिनट से अधिक समय तक चला इससे पहले कि छोटे शिकारियों ने अन्ताय अपने शिकार पर कबजा कर लिया बात में उनके जुनके बाकी सदस से दावत में शामिल हुए हाला कि हत्या कद्र शिक्रूर लग सकता है लेकिन गीदरों के लिए यह एक दुरलब और चुनोती पून उपलब धी है वे आमतर पर बड़े शिकारियों द्वारा छोड़े गए चुकलों को खोजते हैं सक्रिय शिकार के बजाए अब सरवादी भोजन पर भरोसा करते हैं यह सफल निशकासन इन साधन संपन प्राणियों की अनुकूल नशिल्टा और संसाधन शिल्टा को दर्शाता है इस क्ल जाने के लिए जाने जाते हैं इस मामले में स्यारों के एक चिपे हुए कि रोह ने एक हिरन के बच्चे को देखा और तेजी से उसे पकड़ लिया और मार डाला यह घटना इस क्षेत्र में स्यारों की आमशिकार रणीती पर प्रकाश डालती है वे अकसर तब तक जाड़ि नमबर एक जंगली कुट्टा हंचिंग बेबी जैन निमल अप्रकी जंगली कुट्टों को अकसर खतरनाक और आकरामक खत्यारों के अनुचित लेवल का सामना करना पड़ता है हाला कि करीब से देखने पर एक सफर्शिकार के बाद एक जटि सामाजिक संद्रचना और उलेखनिय सहियो गात्मक व्यभार का पता चलता है अधिकांश शिकारियों के विप्रीद जंगली कुट्टे अपने जुण की भलाई को प्राथमिकता देते हैं ये सुनिश्चित करते हुए कि युवा और बीमार पहले खाएं ये वीडियो इस आकरशक व्यभार को दर्शाता है जुण ने एक युवा वाथो को सफल दापूर्वत पकर लिया है अपने शिकार को तुरंट खाजाने की बजाए कुट्टे उसे केंद्री स्थान एक सामुदा एक साच्छा मैदान में फीच लेते हैं यहां पिलों और कमजोर कुट्टों को भोजन करने का पहला मौका मिलता है जिसे उनका अस्तित्वो और विकास सुनिश्चित होता है ये अकेला जंगली कुट्टा अपने जुन से अलग एक युवा इमपाला को खाता है सपश्ट दावत के बावजुद कुट्टा चिंता के लक्षन प्रदर्शित करता है ये बार-बार अपनी आसपास का निरिक्षन करने के लिए रुपता है और यहां तक कि अपने शिकार को हिलाता भी है जैसे कि उसे चलते रहने के लिए अग्रह कर रहा हो जो उसके अकेलेपन और भीधिता का एक संभावित संकीत है कुछी मिन्टों में शायब किसी अद्रिशिक खत्रे से घबरा कर कुट्टा अवशेशों को छोड़ कर भाग जाता है कुट्टों का एक समुह सांडबार हिरन के बच्चे के पास आता है हाला कि हिरन के बच्चे की मा मौजूद है और सतर्ख है कुट्टों की उपस्थिती एक संभावित खत्रा पैदा करती है ये याद रखना महत्कून है कि हिरन जैसे जंगली जानवरों में अपने बच्चों की रख्षा करने की प्रबल प्रव्रिट्टी होती है और स्थिती का परिणा मनिश्चित रहता है दोस्तों हमें बिश्वाश है कि ऐ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो सब्क्राइब और लाइक करे ताकि हमको मोटिवट मिले अगली वीडियो में इसी अच्छे चॉपिक लेकर फिर से जरूर मिलेंगी दोस्तों तब तक के लिए आप अच्छा से और सही सलामत से रहे ठ्यांक्यू